अमरीकी लोग चानते हैं एक युद्ध की कीमत क्या है अमरीकी लोगों ने इस लड़ाई को नहीं चुना है ये खुद सामने से चल कर रही है और आज इस का न्याएं उचका है इतिहास कवाह है आज तक दुनिया ने इतना बड़ा सुझ नहीं सहा है अमेरीकी धर्म युद्ध से बढ़कर आज तक किसी चीज ने इतनी ओभ्यवस्था इतना पागल बन इतना डर पैदा नहीं किया है आजादी के संहर्ष चितना बड़ा इतनी क्रूर ता कभी नहीं घटी उपर वाले के दिये आजादी को लेकर अमेरीका ने सारे राष्ट्रों में पैदा किया है आजादी का ये गिड़ा सामुहिक विनाश का ये महा हधियार अमेरीका ने डाखों लोगों को काट मारना सुईकार किया है और ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ आजादी के नाम पर तुम मारे जाओगो पुरी तरीके से किसी और के मोक्ष बाने के नाम पर वो मोक्ष का डर था और डर ही असलियत में भागवान है जिन्हें सारे उनुष्यों को ऊजना चाहिए अब तुम अपने खमंड के लिए असली मौत का सामना करोगे मैं और काम के बारे में क्यों सोचता हूँ क्योंकि आज मैं वही कर रहा हूँ जो हर अमेरीकी करना चाहता है और जो हर अमेरीकी का सपना है मेरा भी वही सपना है प्रूप मैं आज मैं आज मेंट जाओ जार्वां के लिए भावाँ मैं आज मैं आज मैं मैं रवड़ मैं त। चलिए नहाआ जाँ प्रूब तुम प्रूब धुम तुम आज। पोपने कि प्हुम्चरत है। ऊजर हुआ व्हाँ जाँ च्लाजन व्हाँ जाँ व्हाँ अजर अभाँ व्हाँ यह क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? आजाद देश्चार मैं आप मैंन डाओ अजाद देश्चार इतिहा, सच में Mom, Ford and Sons? अभी सुना नहीं, ठीक है अगला पूछो The Beatles She loves you, yeah, yeah, yeah रसा ही कुछ The Four Seasons? अच्छा, The Four Seasons? तुमें The Four Seasons पहना पूछ? Pranky Valley? हमें खुशी है कि आपने इस नाइडर बिल्डिंग के जरिये Pittsburgh के विशाल और शांदार इतिहास को खोजने का फैसला लिया है यही पर असली अमेरिकी सोचने चन्न लिया Pittsburgh के उनरोधार के अंदर हमारी जानकारी के अनुसार जैसा कि आपको में बता है कि यह जो वेल्डिक है यह काफी शांदार है और काफी बड़ी है मैं Ryan हूँ, Ryan Taylor मैं जानती हूँ मसा कर रही हूँ मैंने तुम्हें इस बस में पहले भी देखा है मैंने भी तुम इन देखा दे सच कह रहे हूँ इसके बढ़ती administration, American industrialism और खुला market enterprise को शलता है आज के तूर के सारे members लॉबी में सुबर 9 बजे तक इकच्चा हो जाएंगे ध्यान रहे कि हम complimentary parking दे रहे है वो भी हमारे अपने garage में जो Grand Street exit पर है तो तुम आप तुम KDTA में काम करती हो जो TV station है क्या? तुम बैच पहन कर आए थी एक दिन शायब कोई necklace था जिस पर तुमारी तस्वीर थी वही मैंने देखा था वो नई नी नी वो मेरी दोस का था मैंने उसके लिए पहन कर रखा था मैं एक hospital में intern हूँ हमें आपसे ये कहते हुए खुशी हो रही है कि ये Pittsburgh के सबसे बड़ी icon है हमें आपसे बताने की जरूरत नहीं है कि वो Eastern Sea Board की भी सबसे iconic building है और ये जगह सबसे अनग है मेरा stop आ रहा है और मैं इसके बाद इस बस में कभी नहीं आऊँगी क्योंकि अब मेरी internship खत्म हो रही है तो मैं तुम्हें ये देती हूँ क्योंस लीनों बड़े लीनोंब रहा है क्योंसแत्स कि वह सबस्केर गुर्णवर दवाई अजूर थेखिरा है गुर्णवर श्राफ़ इस अन्मीनि अमेरिक है अजल 15 गर अभल व्याद दो प्रावार दोड़े जाए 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 और हमें मिली है कुछ दर्दनाक तस्वीरें उस एक्सिडेंट की जो सिर्फ कुछ ही मिनट पहले हुआ हम देख रहे है स्नाइडर बिल्डिंग को जो डाउन टाउन पिट्सबर्ग में है और कुछ ही मिनट पहले साउथ विंग के मेंटेनेंस फ्लोर पर एक बहुत बड़ा धमाका हुआ कुछ रिपोर्ट के मताबिक धमाका पूरे जोश के साथ हुआ जिसका असर रास्ते और स्नाइडर बिल्डिंग में महसूस हुआ बिल्डिंग के साउथ में एक बड़ा सा छे तैयार हो गया है जहां ये धमाका असल में हुआ बैनिंग्स को दो जैसा कि आप देख सकते हैं कि लोग कापी दुखी हो गए है डरे हुए है और इस हाथ से को समझने की कोशिश कर रहे है अब हम लोगों को सावधान और शान करना चाहते है बैनिंग्स शायद हमारी किसमत अच्छी नहीं है शायद इसे पता ही नहीं है कि बॉम फट गया है यह क्या बोल रहा है हो तुम क्योंकि वो कॉल पर कॉल किये जा रहा है अभी मैं ट्रेस रंग कर रहा हूँ सस्पेक्टों निकल गया लेकिन सिगनल अभी भी स्ट्रॉंग है आज मैंने आप सबको इसलिए याद किया है ताकि आप सब लोग एक बात अच्छी तरह से जान ले पिट्सबर्ग जिस बज़े से यहां आए है पांट लेबिनन 319 North Diamond प्रायन H. टेलर एने से और हमारे ओफिसेस ने ने कन्फर्म कर लिया है घर और सेलफ़ोन उस लड़के के नाम पर ही रेजिस्टर्ड है हमने तीन बार कन्फर्म किया है एको अब जो भी होगा हमें उसे जिन्दा पकड़ना है हमें जज्जमेंट और कन्क्लूजन्स निकालने के लिए कोई ज़दबाजी नहीं करती चाहिए यह थमाका मैं ऐसे ऐसे थेयोरिस सुन रही हूँ कि शायद गैस लाइन तूट गई होगी या किसी तरह का केमिकल लीक होने से आग लगी होगी या फिर टेरिस्ट अटैक फायरफाइटर्स नाइडर बिल्डिंग में लगी आग को बुझाने की पूरी कुशिश कर रहे है कुछी मिनट पहले फायरफाइटर्स की एक टीम साउथ एंटरंस से अंदर गई ये लोग धुए के अंदर गए और फिर कुछी मिनटों में पूरा एंडरंस चूट किरा हमें इन फायरफाइटर्स के हालात का कोई पता नहीं है लेकिन हमारी प्रात्ना यही है कि वो सलामत होंगे फिर से लगबख शाम साढ़े पांच बजे फेडरल ब्यूरो आफ इंविस्टिगीशन ने पता किया है उनके मताबिक पीशे हो जाओ मुझे यहां मेडिक की जरूरत है एक आदमी यहां दखनी हुआ है बैया क्या कर रहा हुआ है वैसे यह तुम ही हो ना रायन टेलर कॉंटिको में ट्रेंड स्पेशल ऑपरेशन कमैंड मार्सॉक लीडर इस पर मुझे तुम्हारे साइन चाहिए यह क्या पकवास है यह एग्रिमेंट है ताकि तुम्हारा केस ट्रायल के लिए ना आए कैसा ट्रायल और बदले में हम देखेंगे कि तुम्हारी सजा काफी हद तक कम हो जाए और तुम अपना पूरा वक्त बिताओ स्टेट साइकेट्रिक फेसलिटी में माफ करना आप कौन है रॉन काटर फेडरा लेजन्ड एफबी आई के साथ वैसे मैं इन्वेस्टिगेट कर रहा हूँ उस धमाके को जो स्नाइडर बेल्डिंग में हुआ था और इस वक्त तुम मेरे सस्पेक्ट हो अपने गलत आदमी को पकड़ा है यह तुम्हारा सेलपोन है है ना हमने देखा कि तुमने एक बार नहीं बल्कि तीन बार इस फोन का इस्तिमाल किया है फोन कम्पनी रिकॉर्ड्स और सिम कार्ड ने यह बात कन्फरम की है और इस पर तुम्हारे हाथों के निशान भी बाए गये है रॉयन तुमने 76 लोगों की जान ली है लड़की वो बस वाली लड़की उसने उसने मुझे अपना फोन नमर दिया क्या दो मुझे साथ काम कर रहे हो नहीं वो मेरे पास आई थी और वो काम KDTA टेलिविजन स्टेशन पर करती है मैंने उसका बैज देखा था देखो मुझे बस ये सुरो मुझे बस उसका नाम अबंडा है केडिटी ये में काम करती है कर लगबग 59 है देखो अगर ये मुझे पर होता तो मैं तुम्हें तुरंट अमेरिकान पब्लिक के हवाले कर देता ताकि वो तुम्हें ग्राउंड जीरो में जिंदागार देते उपरवाला जानता है कि वो वही चाते हैं लेकिन मैं तो बस एक दूथ हूँ और तुम्हारे दोस्तों को ये छे घंटे पहले साइन करना चाहिए था कौन? CIA नहीं असकर विश्वास हो रहा है CIA को उससे क्या चाहिए वो उन दोनों के बीच में फसा है और उस लड़की के बारे में क्या जो KDTA में काम करती है मैं बस एक दूथ हूँ मैनेजर कह रहा है पूरे बिल्डिंग में अमेंडर नाम की कोई लड़की नी नहीं उसने भी तक साइन नहीं किया ठीक है यहां पर सुबे के पांच बजे है मैंने कहाना कि वो बस उस लड़की की बात कर रहा है यह सब बकवास है टाल रहा है वो लड़का उसमें ट्रेंड होगा आप क्या चाहते हैं कि मैं क्या करूँ इस वक्त कुछ भी मत करो वो चाहते हैं कि हम उस लड़के को बचाएं आपको नहीं लगता कि यह जीब है कि उस लड़के ने डाउन टाउन पिट्सपर की एक बिल्डिंग को उड़ा दिया और सी आई ये उसे बचाना चाहती है मुझे नहीं लगता कि वो खुद से ज़्यादा उसे बचाना चाहते हैं बचाना है लेकिन किसे मेडिया अब उस कागजात पर दस्तखत ले लो दर सर्ण यहाँ है और देखिये ये इतनी प्रूरता कभी नहीं घटी उपर वाले के दिये गए आज़ादी को लेकर सुनो सुनो मैं तुम्हें बाद में फोन करता है मेरे दोस्तों मैं तुम लोगों से अाज कहना जहता हूँ कि ये आज़ादी का जख 15 मिनिट पहले ये आपके लिए भीचा है सिग्णे इमेल से आज़ादी का जख ड्रेस करो मैं जाना चाहता हूँ कि ये कहां से आया है आखिर आज़ाद हो झाओगे आज़ाओगे इस इमेल का आईपी अड्रेस है शुक्र है उबर वाले का की हम आजाद हम आजाद हो गए वैंगलोर टोकियो हमें आजादी मिल गई यह मिल oney chosen मिल ही जाएगी आखिर में आजादी उबर वाले का शुक्र है की हम आजाद हो गए आग क्या तुम देख रहे हो अब वक्त आ गया है कि डर की लहरों को जन तंतर से हरा दिया जाए हराना ही होगा अब वक्त आ गया है तुम्हारे जागने का तुम्हारे अमेरिकी सपनों से पाहर आने का स्नाइडर बेंदिंग पर बम किराना पूरे प्लान का एक छोटा सा हिस्सा था लेकिन आज तुम्हारी असली परिक्षा है एक खटना तो अभी खट रही है जिससे पश्चिमी जनतंत्र तबाह हो जाएगा हमारी कोई डिमांड नहीं है कोई फिरौती की मांग नहीं कर रहे है सिर्फ ये कि अमेर की अपने खुटनों पे आ जाए और इस बढ़ते डर से डरे ठीक है अब प्लान बदल देंगे अगला टैक कहा होगा ढूंडो मैंने कभी पूरी जिन्दगी में इस आथमी को नहीं देखा ये बताओ कि अगला टैक कहा होने वाला है मुझे नहीं पता मैं नहीं जानता मैं नहीं जानता मुझे क्या कहना चाहिए मैं इस आथमी को नहीं पहचानता देखिए ये जरूर कोई जाल है जरूर कोई मुझे फसाना चाहता है और इसलिए आपको इसमें फसा रहा है सुना आपने आपने गलत इंसान को पकड़ लिया है आप क्या कर रहे हैं सुनिए सुनिए है इसी ने बहुती मुश्किल से एक साजिश की है ताकि इल्जाम मुझे आया और मैं यहां पर फस जाओ आपको किसी ने अच्छे से उल्लू बनाया है मेरे दोस्त देखिए देखिए मुझे किसी से बात करनी है मुझे कॉल करने दीजे तुम मुझे बताओगे कि अगला अटाइक कहा होने वाला है मुझे किसी को कॉल करने दो मुझे किसी को कॉल करने दो कहां देन्वर शिकागो एले बाइक अमेरिकन हूँ पैक अमेरिकन हूँ मुझे बता दो कि कहां होगा और ये सब बिल्कुल खत्म हो जाएगा आपको पता ही नहीं कि आप कहां फास रहे हैं वहले में एले में डाउन टाउन अले सीम में वहीं पे अगला टैक होने वाला है क्यो कि अष्थ लाप पास लापना लापको अपापक सकते हैं इस्पर नहीं को... कि अर्थर नहीं कि अर्थर आपक इसरी जान ग्रिकन हो कव्प्सराईएब रहता हूँ कि अर्दार बढ़ा हैं अर्दा फुएएव आपको डिकेश़ आफ करना दोस्त आफ सब करने सच में उस दिन मेरी खाल की खराब ज़िए वो भाग दिया वो मेरा जैकेट ले गया अजिए, वाई भाई भी खराब घॉणियो इटाे, वाई भाई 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 भी खराब ले खराब भीया भाई वाई कि खराब युछ लग कि अवाओ लोग् सब्सकेता युछ लुछे माद से क्वारी आव अंअड़की अर्भा सब्सकेर विए विए यो चाह से घंड जड़ लिए लाओ पुलिस बहुत ही सब्सक्राइब इरिया में गई है जो एक समय पर अमेरिकन इंडेस्टियरिजम की दियम पर तलने वाले जगाशी स्नाइडर पेल्डिक अब बस रेड्ड ग्रोस के लोगों से फरीपड़ी है अब और हमारे संबात आता आगे आगे आपको बताते रहेंगे कि क्या हो रहा है ठीक है 15 माइल्स बाहर 376 और 579 उन्हें बंद कर दो एरपोर्ट की तरफ? बिट टाउन देखो यहां से शुरुआत करो और यहां तक जाओ कुछ स्थानिय लोगों ने कहा कि पुलीस और FBI पूरे पिट्सबर्ग शहर में सुबर से गहरे हुए है और काफी कुछसे में है तुम्हारे पास 20 माइल का रेडियस है तुम्हारे पास FEMA और National Guard है तो फिर इस सब में रिस्क क्या है वो किसी ना किसी को जरूर ढूने गा पुलीस चीफ बॉर्ट ने आज स्टेट्मेंट इशू किया है ये कहते हुए कि हाई एक्स्यूज मी स्पेशल एजेंट राइन कार्टर क्या में आपके यूमन रिसोर्स डिरेक्टर से बात कर सकता हूँ क्या आपको लगता है कि इसमें कोई शामिल है नहीं नहीं हमें बस हमारे सारे बेस कवर करने है और सब कुछ चेक करना है ठीक है सारे डिपार्टमेंट के लोगों के नाम इस लिस्ट में है उन्होंने कभी यहां काम किया फाइल्स और सब कुछ उन्होंने के लिए है अन्यूय सत्ते हुआ यह निए। सको भाफ करना शाहता हो प्सकाना रावन ओके मैं देखती हूँ प्लीज होड़ती जी कोई बात नहीं कि आप चालती हूँ कहा होगी आशार वो प्लीज पर हो सकती है अगर तुम्हार पर स्टाइन है तो हम जाकर देख सकते हैं क्या हुआ तुम्हार अथोरिटीज ने ये गन्फर्म किया है कि ये आदमी मिलिटरी से है सुनो तुम क्या करना चाहते हो उसके बारे में पता करने का यही एक तरीका है तुम्हें पता भी है ये CIA वले क्या कर सकते हैं वो हमें जानकारी नहीं देते हैं नहीं हमने तुम्हें कोई जानकारी नहीं दी अगर ये बात बढ़ी तो तुम्हें ही भूगतना पड़ेगा ये आदमी कौन है प्रेसिडेंट के यहाँ पहुचने से पहले तुम पता करो ठीक है गेटवे प्लाजा 441 बिल्डिंग 2 आप क्या है तुम्हें क्या लगता है जैसे ही हमने न्यूज देखा सिक्योरिटी ने पूरी बिल्डिंग को सील कर दिया और पता नहीं वो कैसे गायब हो गया उसे यहां से क्या चाहिए था उसने कहा कि उसे यहां काम करने वाले लोगों की फाइल्स देखनी थी मिल गया ओ सर्वर जहां से यह वीडियो आया था वो एक पिट्सबर्ग के घर से आया है स्क्वेरल हिल सही पहचाना 114 बीच वूड बुलेवार्ड है चलो किसी को वहांपर जाने को कहते हैं जाओं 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 प्री आपरी एए वह हाड़ड द्राइव दिकालो आ करेल दो आ day आ कि प्सक्क्राइव देुख दोना किप्सक्राइव 김 आहा, मुझे पुलिस से बात करनी है अब ये जगें खत्री में किसी भी चीज़ को मत छुनो सर, मेरा नाम राइन टेनल है तो वो, आतंकी हो, जिसने पूरी बिल्डिंग उड़ा दी उसका अनर राववन आपने इस लड़की को घर किराए पर दिया था ये वही है जिसने मुझे नमबर दिया था, जिससे बम फटा था मुझे उस लड़की की जानकारी चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि मैं इस फसाद की जड़ तक पहुझू आप ये अच्छी से जानते हैं और मैं भी मरीन्स गद्दार नहीं पैदा करते हैं ये तुम पर है कि तुम इसे कैसे साबित करते हो तेरे रिकार्ड से तुम्हें क्या मदद मिलेगी मुझे पैसे क्रास है ये देख सकता हूँ पश्किल है क्योंकि उसने कैश दिया था नहीं, मुझे बैंक स्टेटमेंट्स चाहिए, अगर उसने चेक दिया हो तो बैंक स्टेटमेंट्स नहीं है, बस कैश है वही जो घर माली को चाहिए होता है इस बात को ध्यान से सुनिये उसके पास हथियार है और वो बहुत ही ख़दरनाक है जो जानकारी हमें मिली है लीड एफबिया इंवेस्टिकेटर से जो इसकीज की चानबीन कर रहे है उन्होंने कहा कि फेडरल ब्यूर ओफ इंवेस्टिकेशन ने इस बात की पुछती की है कि राइन टेलर एक सोर्स है और वो बाहर खुला खुल रहा है इसे पकड़ने के लिए सारी मेहनत की जा रही है जो इसकी इसका सस्पेक्ट है तो हम उमीद करते हैं कि मिस्टर टेलर अभी भी भाग सकते हैं तुम पुलिस को क्यों नहीं बता देते क्योंकि शायद वो तुम पर विश्वास करें लड़की की जानकारी मिलने पर बस इतना ही पता चलता है कि वो साथ ही थी मुझे वो मास्क वाला आदमी चाहिए जो टीवी पर दिखता है मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ क्या मैं बात कर सकता हूँ आप पॉइट से मुझे लगता है वो अभी अभी बाहर गये है लेकिन मैं एक बार ऑफिस में देख लेती हूँ यह नाम तो जाना पहचाना लगता है वो आप सॉरी वो अभी अभी घर चले गए मुझे लगता है कि वो साइनर था ठीक है शुक्रें देखो मुझे मिल गया आपको यह साही लग रहा है बेलकुल मैं सब चेक करता हूँ और शायद वो काफी जाना माना लग रहा है उसने काफी सा रेलीस को साइन किया है और वो सब बिछली गर्मियों में मेरे यहां आए थे कौन है सर हम पिछबग पुलीस से है वो नलकी के पता डूमते वह यहां पहुच्छे है यह मुझे दीजिए सर हम पिछबग पुलीस से है बाइदेवे दर्वाजा संभाल कर खोलना अस होगी दा एर फोर्स वान लैंड कर रहा है बिट्सबर्ग इंटरनाशनल की पास एर रिजर्व स्टेशन पर क्योंकि कलके स्नाइडर बिल्डिंग पर हुए टर्रिस्ट अठैक की मजे से आज प्रेसिडेंट ग्राउन जीरो को भीट देंगे राउन जीरो पर अब जगा बची नहीं है सबको अपने हाथ महले करने हैं और मिशन पूरा करना है साथ ही आपको ध्यान रखना होगा कि आप एक खास पोजिशन पर है और आपको जितनी हो सके मदद करनी है और वो तब तक नहीं होगा जब तक हमारी जरूरत ना हो प्राइवेट प्रापरटी है आपकी आफिस से पता चला आप यहां मेलेंगे आपकी आपकी प्राइवेट प्रापरटी है मुझे पुलिस को बोलाना पड़ेगा यह आपने इन काख़ात पर दस्तकत किये मैं पुलिस बलाता हूँ कैसे हैं माफ कीजिए मैं मैं आपको इससे आगे नहीं जाने दे सकता मैं मीडिया से हो माफ कीजिए आपको फिर भी नहीं जाने दे सकता इस पॉइंट से आगे कोई भी आमाद मी नहीं जा सकता मैं प्रेजिडेंट से मिलने आई हूँ देखिए आप गाडी घुमाईए औ अपको जाना पड़ेगा प्लीस जाहिए जल्दी जाहिए थांक यू पूर नीचे रखो देखो यसा मत करो, मारो मत मुझे अपने पेपर्स पर साइन कियो तर प्लीस अपने गन नीचे करो प्लीस याकव डिमिट्री अपने इनकी लीस पे क्यों साइन की उनको एक फ्रेंट मैन की ज़रुवत थी लिगन किसलिए एक को साइनर के तौर पे लीस या लोन्स के लिए जाब्स खोजने के लिए समझने की कोशिश करो लिगन किस से उनके पैसों के लिए उन्हें कोई चाहिए था जो उन्हें कवर कर सकें उनके सच्पीशियस ट्रंसक्शन्स अन्यूजवल वायर ट्रांसफर्स तरी अब बैंकर है बैंकर और भी बहुत कुछ मैं ही उनके अकाउंट्स को देखता हूँ अब ही क्यों हमारे स्यूरिक ब्रांच ने उसके साथ हम मुझे लगाया मुझे लगा वो साओधी के कुछ लोग हैं बस इमिग्रांट्स टैक्स बचाने वाले वो लोग टेरिरिस्ट है तुम्हें समझना पड़ेगा एक बार अकाउंट में इनीशियल लेवल पे डिपॉजिट हो गया मुझे बस मैनेज के लिए कहा गया था कितने हैं उनके पास पच्छीस मीलियन मुझे वो अकाउंट की जन करी चाहिए नहीं समझे अगर मैं उनके अकाउंट की चाहिए करूंगा तभी मैं उस आदमी की लोकेशन जान पाऊंगा उनके पास मेरा इंटरनेट कनेक्शन है वो मेरा सेलफ़ोन ट्रैक कर रहे हैं मेरे अकाउंट्स मॉनिटर कर रहे हैं वो मुझे मार देंगे इस ग्रूप के लीडर को ढूड़ना ही मेरे सिंदर रहने का सिर्फ वर सिर्फ एक आखरी मौका है देखो मैं लोगों के बारे में सब कुछ जानता हूँ मुझे पता है कि तुम उनके प्लान का हिस्सा नहीं थे लेकिन मैं तुम्हें उनसे बचा सकता हूँ वहीं लीडर होना चाहिए जो बंदा टीवी बनाता है वो आदमी सब के लिए बात करता है मैं तुम्हें बेगुना साबित कर सकता हूँ वो लीडर ही है जिसकी बात वो लोग सुनते हैं यह सही वक्त नहीं है किस लिए किस लिए सही वाग? रुको, मुझे थोड़ी देर और लगेगी किस लिए? किस लिए सही वाग? अकाउंट रिलीज करने के लिए किस के लिए? मीडिया में क्यों? दरसल वहाँ पर एक आप किस लिए क्योंकि लोग वहाँ अपना सपोर्ट दिखाना चाहते हैं उसके बाद प्रेस सेकरेटरी जोसेप चिबली राश्ट्रपती कॉलिंस के रिस्क्यू परफर्ट के बारे में बाद करेंगे और सब की हिंमत बढ़ाएंगे जो भी बाद जाएंगे पुझे वो नाम चाहिए पुझे उनकी लीडर को धूढ नहीं है कर दो कर दो प्लीस, बस यही एक मौका है, निख्या, र, रसनाव, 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 हाँ, मुझे बैंकर को मारना पड़ा, क्यों, सिर्फ कुछी मिनट तो बचे थे, वामेरिकन, यहाँ है, आइवन, हमारे प्लान के लिए जरूरी है, कि बैंक अकाउंट मीडिया के लिए रिलीस किया जाए, नहीं हो सकता, कहा है, तुम्हें लगता है, तुम्हें लगता है, तुम्हें इसे रोक सकते हो, रसनाव कहा है, तुम सोच भी नहीं सकते, अलफाहाद उतना ताकदवर है, कि अखिए, कि अखिए, पुलाओ, पुलाओ, उझे लोकेशन मताओ, ग्राउंड जीरो, आपकी जानकारी Quantico के Intelligence Bureau Office की तरफ प्री रूट कर दी गई है अरे माड़म यह कोई टिप नहीं है हमारे Soldiers से लेकर Police Officers तक हम आपको देखते हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं मुलत फिर से शेहर को तभा करने जा रहा है मैं Federal Bureau of Investigation के एक इस्सददार मेंबर हूँ और मुझे मैडम कहकर नहीं बुला सकते हैं आप समझ गए देखिए मैं वही आत्मी हूँ जिसस्नाइडर बिल्डिंग पर बाम गिराया और मैं अपने गुलाह कबूल करना चाहता हूँ ठीक है आपको एजिन्ट काटर से बात करनी है कैसे लिखते हैं ये जो अकाउंट इंफर्मेशन उन्होंने भेजी है उसकी चार्ज करो और वो अमरीकी भागना नहीं चाहिए अरे मरी बात तो सुरो मुझे डॉक्टर की जरूरत तुम्हें मिलाया नहीं तैस्नॉव ने कहा उसके पास होगा ठूनते रहो कहा है कहा है तैस्टर के बात करना चाहरा है दूसरे आटक के बारे में है काटर कोई तुमसे बात करना चाहता है हाँ काटर बोला रायन मेरी बात सुनो अगला टार्गेट एले नहीं है वो है मुझे सुनाई नहीं दे रहा है वो यह कभी अटेक थाई ही नहीं मुझे आवास नहीं आ रही है यह कभी अटेक थाई ही नहीं एले टार्गेट हमारे राश्रपती है राश्रपती एले नहीं है, प्रेसिडेंट है, I repeat, हमारे राश्रपती है आपको मेरे बात सुन्दी पड़ेगी, जहां से सुरो तुम्हें करना पड़े मुझे सीक्रेट सर्विस से अभी के अभी बात करनी है मिल गया बेजो उसे उसने नहीं लिखा है कोई बहाना बना देंगे ठीक है, मेरा नाम आर्ट बॉइड है मुझे सिक्योरिटी से बात करनी है ठीक है, मेरी बात करवाओ बहुत ही ज़रूरी काम है ये हमेशा हम सभी को चुनोती देता रहेगा और अब हमें इसका सामना करना होगा जो कई सदियों तक हमने जोख़िम उठाया है आजादी मुफ्त में नहीं मिलती, समझ लो ये बेवकॉफ अमेरिक ये आजादी है इसके लिए हमारे दुश्मन मौत चुनते है अब तक मैंने कुछ नहीं किया है तो आजादी का भयानक विनाज का सामना नहीं कर सकते दो सौ सालों तक इस मूपर वाले ने दिये हुए आजादी के कभी न खत्म होने वाले युद्ध की वजए से इस युद्ध को हमारे दिनों में जारी रखना होगा ये मनिदान का डर है तो अब हम सब को इसका सामना करना होगा इसका इतने लोगों ने मर कर सामना किया और खतरनाक आतफवादियों को पकड़ना हमें भी इसका सामना करना होगा कि नई नई... डाष्ट्ट पथी को गाउन Zero से दूर ले जाईए मुझे माफ कीजेगा दोस्तों मुझे पता नहीं अभी अभी यहां क्या हुआ शायद हमें सिगनल मिल नहीं रहा या शायद अभी है ठीक है हम सिगनल मिलने की राह देख रहे हैं लेकिन यहां कुछ प्रॉब्लम है और मुझे बताया गया है कि यहां पर एक धमाका हुआ है ठीक है हाँ एक और धमाका भी हुआ है इतने सारे चैनलिस को तुम्हारा पैसा क्यों दिखा रहा है विक्टर विक्टर अकाउंट भेजाया नहीं विक्टर अकाउंट भेजाया नहीं कामें विक्टर अकाउंट भेजाया नहीं मेडिया को तुम्हारे फाइनसेज दिखाने के क्या सब्रूरत थे शायद और भी बहुत कुछ होने वाला है तुमने मुझे फसाया हमें कोई चाहिए था जो आथोरिटीज को गुमराह कर सके और मैं ही क्यों क्योंकि तुम्हें लगा कि तुम जिहाद से ऐसे ही भाग सकते हो तुम अमेरिकन टूरिस्ट की तरह दिखते हो वसीने से लटपत और डर से घिरे हुए क्या तुम तयार हो मेरे दोस्त मारे भाई चाहते थे कि मैं अमेरिकन एमबसी पर बंफोर्द हूँ हम जानना चाहते थे कि तुम्हारी नफरत सची है या नहीं और मैंने सबान दी थी अपनी लेकिन तुम्हारी जान नहीं तुम्हें उसकी सवरत नहीं अभी तुम्हें तुम्हारी किस्मत को ठुकराया है मिस्टर टेलर मैं मेरे वफादारी दिखाने के लिए आत्मा द्याना ही कर सकता था और इसी लिए तुम जीते जी इस चाहनुम में रहोगे सुनो मैं बस इतना चाहता हूँ कि तुम उन्हें बताओ इससे मेरा कोई लिना देना नहीं है मैं अपनी इससते कमजोर इनसान के लिए क्यों दाओं पे लगाऊं पुलिस मुझे मार डालेगी फिर उसे तुम अपना बलिदान समझना तुम मेरी बताद ही करोगे मैं खुट्टून निकालूगा उस देल कहीं के हाँ चप्यातो कमान पताओ हाँ चप्यातो शॉट्स वायर ट्वेंटी फॉट्वर्टीन हंटलेन फॉक्स चैपल मीए और आप्ट्राइबल से काफी लोग सकवी है संदिक्त आतंपादी रायन दिलन नजर आया है सारे उनेट्स के प्यासा होधानी परते है कर्टर बोल रहा हूं मिकेल ब्रेजनाफ उसका नाम मिकेल ब्रेजनाफ है वही है मासकोला बंदा अल फाहत का लीडर आपको मीडिया के संपर्क में रहना होगा किसी न्यूस और्ग्राइज़ेशन को उसने अपना बैक अकाउंट दे दिया था पता नहीं क्यूँ मुझे लगता है वो ज़रूर कुछ ब्लैन कर रहा है काटर C.I.E. तुम्हारे साथ डील करने के लिए इतनी बेताब क्यों थी माफ करना तुम्हारी खामोशी उनके लिए इतनी कीमती क्यों थी वो नहीं चाहते थे कि लोगों को पता चले कि उन्होंने मेरे साथ पहले भी एक बार डील की थी दिस पैच 102 राल टिलर में जराया है वो फॉक्स टर्णर रिजिदेंस फर्म टैश वोस में निकल चुका है उसमें से करके एक मालिक के पहचान भी हो चुकी है सारे यूनिट्स और पैरमेडिक्स कृप्या ध्यान दीचे मेरे टीम मर चुकी है सब मर चुके है काप्स टैक्स और स्वाट सब मर चुके है जिसे का तुमने हमें भेजा था वो बस एक जाल था मैं नहीं जानता था पता है मुझे सबसे ज़्यादा दुख किस बात का है सोचता हो कि तुम्हें पहले क्यों नहीं मार दिया कटर हाँ ये खत्म नहीं हुआ है चलो रेस्टेंट को इस बुमिका का हिसाब कैसे देंगे आ ठीक है ठीक है ठीक है बस करो बेट जाओ राश्ट्रपती की सिक्यॉरिटी टीम के कई लोग जगा पर ही मारे गए उससे राश्ट्रपती की जानखते में अभी तुम्हें लगता है कि तुम हमारे लोगो को मार सकते हो तुम मार नहीं पाओगे मेरे लोग मुझे ढून लेंगे वो लोग कोई समझोता नहीं करेंगे हम आतंकवादियों के साथ कोई नेगोशियेशन नहीं करतें है क्या मिस्टर प्रेजिडेंट ब्रेकिंग न्यूज अपडेंट में देश भर के तमाम न्यूज और्गनाईजेशन बैंक से जानकारी पा रहे है जो की असल में नए बने आतंकवादी क्रूप अलफ़ाद का है अलफ़ाद की सारी खरीदारिया और सारे ट्रांजाक्शन यहां पर है इन स्विस बैंक अकाउंट में मेडिया को इतनी जल्दी ये जानकारी कहा से लिए जाती है बैंक करने देज़ा और ये देश पर की मीडिया न्यूज आउटलेट्स को भीजा गया है स्वर्गवासी आर्ट बॉइट ने बश्चा तब में जुलस रहे एक आद्बी की ये आखरी कोशिश है जिसमें वो आतंकवादी नेटवर्क का परदा फाश करना चाहता था बेचारा, अलफ़ाद में उसके पीछे छे लोगों को भीज़ा हमें इन लोगों के बारे में सब कुछ पता चल गया है ये क्या है बीस लाग नहीं आ रहा अगला ट्रांसाक्शन प्रेटर पर प्लेस किया गया है कजाकिस्तान से जो भी था ये काफी दिल्चस्प रहा होगा कैस्पियन से एरान फिर नीचे साउथ अट्लांटिक फिर कूद कर साउथ अमेरिका में दो महीने के लिए तो वो ट्रैफिकिंग लेन का इस्तमाल कर रहा है पर किसलिए मुझे मिकिल रजनो पर जो भी जानकारी मिले दे देना कर्ट हम कनफर्म करते हैं कि एस्वेस बैंक में अकाउंट उस आदमी का है कि नहीं रजनो व ट्रांजेक्शन से एक और लीड मिला है भाइट पार्क के को इंडस्ट्रियल फैक्टरी है बैनिंग्स देखो मुझे ऐसा लगता है कि रजनो ने हमारे देश में हाथियार भीजे है वक्त गुसरता जा रहा है लेकिन सवाल के जवाब मिले नहीं है एक टेररिस लीडर निकेल रजनोफ का बैंक अकाउंट उसके बारे में और उसके और उसके और्गनाइजेशन के बारे में हमें क्या बता सकता है पुरे देश भर में फैनाशल एक्सपर्ट्स और चेनलिस्ट कोई सुराख धून निकालने की कोशिश में है ये मौका हम गवा नहीं सकते हैं तो तुम्हें जल्द से जल्द जाना होगा इससे पहले कि सब लोग वाँ पहुँचकर उसे भगा दे हैं हरे इक गुजरते लम्हे के साथ निकेल रसनोफ को कुश निकालना ना उंकिन होता जा रहा है जो आज दिन भर अथोरिटी से बच रहा है ऐसा कौन है जो चेचिन के आतंकवादि इतने सारे पैसे भेज रहा है जो आज पैसे भी रहा है तुम मेरे साथ आ रहे हो और तुम उन्हें सच बताओगे ये एक चाल है हलो बहादूर अमेरिकन पिछले 24 गंटों से तुम गुस्ते में उबल रहे हो क्योंकि तुम्हारे देश पर हमला हुआ है तुम यहां न्याए के नाम पे आए लेकिन मैं तसली देता हूँ कि तुमने मेरे गोल को फालो किया है इस रूम में बैट कर ही आजाद दुनिया का लीडर बनाओं दो सदियों तक दुनिया ने उसकी पोजीशन पाने की कोशिश की है आज मैं तुम्हें मौका देता हूँ कि तुम खुद को साबित करो तुम्हारे सामने वो डिवाइस है जो मीलों दूर से यहां तक पहुँचा है और आज हमारे सामने है तुम इसे सामोहिक विनाश का अस्तर कह सकते हो लेकिन मैं इसे कहता हूँ सूटकेस न्यूक मारे पास डरने के लिए बस डर ही है बिना कारण का अन्याई आतंक अब तुम देखोगे कि असली जन दंत्र क्या होता है उस डिवाइस पर लगे टाइमर को तुम्हें तै करने को जितना समय चाहिए उससे ज्यादा समय के लिए प्रोग्राम किया गया है लेकिन वो बैटरी पर नहीं चलता वो प्रेजिडेंट से ही जुड़ा हुआ है ऐसा कह सकते हो उसके दिल की धड़कन से जुड़ा है तो जितनी देर उसका दिल धड़कता रहेगा उतना ही टाइमर चलता रहेगा जीरो तक अगर तुमने प्रेजिडेंट और डिवाइस के बीच किये वायर काटी तो इससे तुरंत बड़ा धामा कहोगा खेल आसान है तुम्हारे लीडर को मारो और देश को बचाओ यह क्या बकवास कर रहा है चलो चलते हैं यासे उसके बकवास से हम डरने वाले नहीं हैं तो मैं यासे निकलना होगा मुझे लगा था तुम अलभाहाद से जुड़े हो नहीं सर मैं अमेरिकन हूँ शुकर है उपर वाले का किसी से कोई जानकारी नहीं FBI, CIA या इंटरपोल हमें FSB से कुछ उम्मीद थी क्या हमारे आदमी रशियन है? रिकेल S. रजनौव, मार्च 1985 रोजनीन में जन्मा, चेचेन रिपब्लिक उसका चहरा हमेशा के लिए बिगड़ गया जब उसके टेररिस कैमपर ड्रोन अटाक हुआ अपना चहरा चुपाने के लिए मास्क पहनता है वो डेटाबेस में था क्योंकि वो आई-ए-पी-बी से जुड़ा था दो अलफ़ाद चेचन में है ये एक छोटा सा सेल है या फिर आई-ए-पी-बी या अल-काइदा मुझे लगा कि तुमने कहा कि ये आदमे चेचन से है एक जासूस में बताए कि 2005 के दर्मिया वो रशिया में था अगले साथ साल उसने मिडल एस्ट में बिताए और अल-काइदा के लिए बड़े लोगों के साथ काम किया कौन? उसामा बिन लादन राश्रपंदी जी मैं चाहता हूँ कि आप ये याद करने की कोशिश करिए कि क्या उन्होंने आगे कहा जाएंगे इसकी कोई बात की? क्या उन्होंने ऐसी कोई भी बात की जिससे मुझे पता चले वो कहा जाने वाले आगे? नहीं नहीं मुझे सिक्रेट सर्विस को फोन करना है माफ किजिए सर अब मुझे सैकलो पुलिस वालों के बीच सिक्रेट सर्विस वाले नहीं चाहिए हेलो बहादूर अमेरिकन साइड में ले लो मुझे बाहर जाने दो हम वापस आ गए हैं अलफाहाद लीडर मिकेर राश्रपती कॉलन्स से एक निवीर वेपन चुड़ा है ये डिवाइस कमांडर इंचीफ के दिल की धड़कन से चुड़ा है तो राश्रपती की जान लेनी पड़ेगी खेल आसान है लीडर को खतम करो और देश को बचाओ ठीक है रास्ते के उस पर पेट्रोल पम का जो मालिक है उसने रायन को पंदरा मिनिट पहले देखा था उसका कहना है कि राश्रपती उसके साथ थे हाँ राश्रपती मेरे साथ है हमने सिक्यूरिटी कैमरा में देखा कि तुम उन्हें ले गए फिक्र मत करो वो ठीक है क्या ये सच है ऐसा लग तो रहा है देखो काटर ये इससे बढ़कर है रैसनाफ की बैंकर ने पीडिया को अपना अकाउंट नहीं बेचा है और आसना अपने खुद बेचा ला क्या पता ने क्यों लेकिन वो लोगों को अपना पैसा दिखाना चाहता है सुनो बॉम इस खेल की आखरी कड़ी नहीं है पेरी राश्रपती से बात कराओ सर मैं स्पेशल एजेंट राउंड कार्टर बोल रहा हूँ क्लॉक पर हमारे पास कितना समय है करीब करीब तेड़ घंटा ठीक है सर वो वो इस वक्त नैक को फ्टूल कर रहे हैं देखिए सर बस हमें लोकेशन भेज दीजिए और हम हमारी टीम को भेज देंगे शायद हम येलो बेल्ट से बाहर आएं और शायद हम इस फोन पर लॉक लगा दो ठीक है वो ये कार लेगा मैं आपको ने ओक तक ले जाओंगा इस वक्त आपस मुझे रुश्रास कर सकते हैं रजनवों जनता से अपील कर रहा है और साथ ही ओफिशिल्फ जनता को शान्त रहने को कह रहे हैं और रजनव को नजरंदास करने के लिए कह रहे है हम वापसा कर देखेंगे लाखो लोगों की जान बचाने के लिए अमरीकी राष्ट्रपती की चान लेना मुनासिब होगा या नहीं हमारे साथ चुड़े रही है पूरे शेहर को पता चल गया है कि पर्माणूमिय विनाश हो कर रहेगा इसलिए अमरीकी रहवासी इस पर तुरंद करवाई लेने की मांग कर रहे हमारे प्रेजिडेंट हमारे लीडर है सबसे पहले उन्हें आगे बढ़ना चाहिए क्या बढ़ता है बार डालो पाकवाज बंद करो याँ क्या तुम्हें लगता है वो हमारा फाइदा उठा रहा है प्रेजिडेंट को लेकर लेकिन किस लिए है अधिकार हाँ मिल गया वो वेस्ट में जा रहे है 376 फाइल मार्कव 15 ठीक है यूनिट्स तयार हाँ दोस्त हमें राश्टपती मिल गये है क्या हमें स्ट्राइक करने का उथ्वराइजेशन है क्या कहा पारना है या नो कैप्चर मिशन है हम अमेरिका के राश्टपती की बात कर रहे हैं साजन लेकिन आप नहीं फिर से कहो क्यापिटल हिल के तुम्हारे दोस्तों ने अभी अभी उसके वोट जीन ली है तुम्हें ये रोकना होगा कॉंग्रेस ने डिसीजन ले लिया है आप वो अमेरिका के राश्टपती है और वो न्यूक से जुड़े है 25 वे अमेर्टमेंट में खास कर लिखाए कि जब राश्टपती अपने ओफिस को डिश्चार्ज नहीं कर पाता तब वो पराश्टपती उसके जगह ले लेता है हमें तो पता भी नहीं है कि रजनो बम के बारे में सच कह रहा है या नहीं लेकिन उसने उन्हें मना लिया है तो क्या करें? हम उसे रास्ते पर ही उड़ा दे? कार्टर, उन्होंने इसे टेररिस्ट ट्रेनिंग कैम्प में पाया है अब मेरा मतलब है C.I.E. उसके साथ डेल क्यों करना चाहती थी? मैं समझ नहीं पा रहा हूँ 2008, यह आदमी मरीन यूनिट से अवोल गया और उसके आगे C.I.E. ने उसे अलकाइदा के ट्रेनिंग कैम्प पर देखा तो उन्होंने उसे तभी क्यों नहीं मार डाला? क्योंकि उसने इंटेल को टेरिरिस्ट ट्रेनिंग कैम्प का लोकेशन दिया यह आदमी उनके हाथों बिका हुआ है इससे फर्क नहीं परता कि वो किसको बिका पैनिंग्स उसने अभी तक उन्हें मारा नहीं है वो वाशिंग्टेन पर छोड़ रहे हैं इसका क्या मतलब है? कार्टर तुम्हें रूल पता है हम आतंकवादियों से नेगोशियेट नहीं करते अथोरिटीस ने लोगों से दरुवास्त की है कि 376 पावबे से दूर रहे हमें इसकी जानकारी नहीं है कि यह क्या है लेकिन कुछ सॉसिस से पता चला है कि इस एरिया में बड़ा मिलिटरी ओपरिशेट होने वाला है हम सब को सावधान करना चाहते हैं कि जितना हो सके दूर रहे ओ सत्यानाश वो हेलिकॉप्टर हमारा सिर के उपर मन रहा है 94 जीप ग्राइन जीरो की स्पाट की गई है काड़ी वेस्ट में जा रही है 376 पर विक्लर वन चार्ली 3-5 यहां से बाहर निकलो ए उपर वाले बस बले रहिए टार्गेट एंगेज़ट तुमने यह सोच कैसे लिया कि वो पूरे शेहर को एवाक्यूएट करेंगे हमें पिट्सबर्ग के लोगों को बचाने के लिए अब यह करना ही होगा रास इसे दूर हटो क्या अमरीकी लोगों का विश्वास तूट चुका है क्या हमारो या मरो इस सोच के साथ जी रहे हैं कुछ लोग इसे अनायतिक कह रहे हैं और कुछ कहते हैं कि जीने के लिए कुछ भी करेंगे मुझे लगता है मुझे दिल का दौरा पड़ जाएगा क्या हम लाखो लोगों के लिए हमारे अपने प्रेसिडेंट की जानदाओं पर लगाने को तयार हैं अटो बेव गुपो वो हमसे छुप रहा है वो हमसे छुप रहा है यह बहुत बड़ा धमाका हुआ है कहा जा रहा है कि काफी लोग जखमी हो चुके हैं यह धमाका किस नी किया है यह अभी तक पता नहीं चल पाया है और पुलिस यह भी नहीं जानती कि आखिर यह सब कौन कर रहा है हमें बस यही बता चला है कि अपाचे हेलिकॉप्टर इससे मुझसे दूर करो रायन तुम्हें उन्हें उनके हवाले करना होगा वो उन्हें मार डालेंगे वो अब हमारे राष्टपती नहीं है तुम और मैं जानते हैं कि एक कॉप को हम खो चुके हैं वो खुद को बचाना चाहते हैं मेरी बात मानों वो न्यूक्लियर बम से जुड़े हुए हैं और हम अभी भी उससे रोख सकते हैं इस वक्त पूरा गवर्न्मेंट उनके चान के पीछे हाथ धोके पड़ा है और इसलिए हमें अपना दिमाग सही रखना होगा फिर हमें उन्हें चॉपर में बिठाना ही होगा तुम उन्हें हेलिकॉप्टर में बिठाओ और वो बॉम फट जाएगा प्राजन आफ ने बम पर जीपिएस नेविगेटर इंस्टॉल किया है हवा में जाते ही वो बम फट जाएगा अगर वो शेर से भाल जाएगे पॉम पट जाएगा हटो ठीक है मैं मैं तुम्हें एक सेफाउस की जानकारी भीज रहा हूँ और मैं एक टीम बनाता हूँ क्या तुम इन पर विश्वास करते हो तुम अपना फोन फेक दो यूनिट तुम्हें देखकर ट्रै कर रहा है बस बस वो निकल गया सब कुछ तयार रखो वो यहां पहुंचेंगे तो हमारे पास जादा वक नहीं होगा जलो चले हमारे पास बूरा दिन नहीं है राश्रपती जी मैं चाहता हूँ कि आप प्रैजल आफ के अकाउन को देखें और बताए कि उसके कोई भी ट्रांजेक्शन्स हमें किसी जगा पर ले जाते हैं हम जहां है उसके लावा कैश विड्रॉल हुआ है विड्रॉल कैश कैश अकाउंट से कुछ ट्रांजेक्शन हुआ है लेकिन सब कैश विड्रॉल से ही और उसे कौन फंद कर रहा है यहां पर लिखा है कि पहला डिपोजिट अप्रेल 2011 में हुआ था यहां पर लिखा है कि उनका हेड़ ऑफिस 3325 एवेन्यू पर है वो कहा है राउंड जीरो स्नाइडर बिल्डिंग अर्ड फ्लोर उनके पहले इंवेस्टर पर बंप्यू पोड़े है एक शेल कॉर्प है यह तुम्हें कैसे पता उनके ज्यादा तर इन्वोईसिज अड़ट के लिए है वेबसाइट पर लिखा है वो पब्लिक ली ट्रेड करते हैं लेकिन एवको ओईल और नस्टैक पर कोई लिस्टिंग नहीं है ज्यादा तर वायर ट्रांसफर नंबर्ड स्विस बैंक अकाउंट्स के साथ हैं हम डीबीय को ट्रेक कर सकते हैं मुझे किसी का नाम नहीं मिल रहा है एड आफिस यहाँ है पेपर वर्क वरजीनिया में फाइल किया गया था कहां पैंगली से आ रहा है हाँ बैंडिंग से बात कराईए और आपको एक बैंक अकाउंट को जब्द करना होगा नहीं नहीं ये एक चाल है आपको गैग ओर्डर से ही दिखाना होगा आखिर चेचिन के आतंगवादी को कौन पंडिंग कर रहा है एक्सपर्ट का कहना है कि इस सवल का जवाब उने आखिर रैसनाव तक ले जाएगा ठीक है राश्टर पती जी अब हम यहां यह करेंगे कि किसी तरह आप पर से वायर निकालने की कोशिश करेंगे पिर मैं उनकी जाच करूँगा देखूँगा कि यह बं कैसे कनेक किये गए है और ध्यान रखूँगा कि कहीं यह हमारे सर ही ना उड़ा है हमारे इन्विस्टिकेटर्स की टीम खुद मिकेड राज को उठाए पाइए जिससे बहुत गंदा तूफान आने वाला है उस अकाउन को वहां से बाहर मिकालो अभी के अभी अब जरूरी बात यह है कि पहली बात यह है कि यहान से सुनिए मैं जो कह रहा हूँ असल में मिडल इस्टन ओयल कंपनी से है अवको ओयल जब हमने तहकीकात की हमें पता चला कि कई सारी फाइनाशल इंस्टिउशन्स हैं जो इससे जुड़ी हैं और वही मिकेल को फंड कर रहे हैं और वो भी डारेक्टली सेंट्रल इंटेलिजन्स एजिंसी से experts का मानना ये है कि ये transactions हुए है लेकिन वो ये नहीं जानते कि CIA खुद foreign terrorist को क्यों फंड कर रही है और इसके साथ ही Department of Justice Central Intelligence Agency के head कल के terrorist attack को फंड करने के लिए officials को जिमेदार ठहरा रहे है जो आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं वो Swiss bank account है जो मिकेल राजनौव के नाम पर है आप उपर देख सकते हैं कि पहला funding आपको ओईल की तरफ से था जो कि असल में पहला ग्रूप था CIA का एक्सरे के लिए हमारे पास वक्त नहीं है संसरी खेस ख़बर ये है कि CIA और टेररिस्ट ऑगनाईजेशन को फंट कर रही है ये सुनकर देश घर में सारे लोगे कठा हुए हमें हमें अमें अमेरिका को खड़े होकर कहना चाहिए हम ये नहीं साहेंगे इसलिए उन्होंने अकाउंट्स को रिलीज किया था हम प्रोटेस्ट करेंगे मुझे लगता है मैसेज भेजने का वक्त आ गया है रॉयन कर क्या रहे हो तुम हम अब भी राज़नाफ को रून सकते है जो हमें थोड़ी तेजी से काम करना होगा और मुझे थोड़ा और समय दो मैं तो तुम्हें दुनिया का सारा वक्त दे दूँगा पर ये बं तुम्हें और वक्त नहीं देगा वो अकाउंट हमारे लिए सेट अप किया गया है रॉयन हमारा देश अंदर से फट रहा है हमें साथ में को ढूणना है देखो देखो पहला विड्रॉल यूके में था लंडन में कैश विड्रॉल इतरो इंटरनाशनल से फिर वो यूएस आने तक कुछ नहीं इसका मतलब उसने काला बाजरी किये कोई चाहिए था जो उने कबर दे सके हैं ट्रंसाक्शन्स के लिए वायर ट्रांसफर्स के लिए उसने काली दान को सफेद किया किसी ने इस पर बैंकिंग की है क्या तुम इस अकाउंट तक पहुँच सकते हो किसका है बैंकर्स जरा रुकना एक डिले है मैं आपको दोस सेकंड दे सकता हूँ जॉन मेरी सिटी इंजिनर से बात करवाओ हो गया उन्होंने बैंकर के अकाउंट को उनकी खरेदारियों के लिए इस्तमाल किया देखो एप्रिल दोहजार ग्यारा फर्स इंजस्ट्रियल के साथ ट्रांसेक्शन बिंगो तुम्हें लगता है कि रजनों वहाँ पर है मुझे पता है वो वही है इस आदमी को ढून कर जो हो रहा है वो कैसे रोकेंगे नहीं रुकेगा तो तुम कर क्या रहे हो मुझे मरने की कोई एक्छा नहीं है वो एक टेररिस्ट है रायन और इस वक्त सिर्फ वसे पही है जिसकी कोई कीमत है और अगर हम बंडिसाम नहीं कर पाए तो तो फिर यह निर्ण तुम्हें लेना पड़ेगा देखो टेक इसे नहरोक पाएंगे रायन हमारे पास वक्त नहीं है एक इंजिनियर को टर्नल मिला था वो भी पार्क वेपर उसे यकीन है कि ब्लास्ट वहीं पर होगा हम पहले ही आसपास के इरिया की छानबिन कर रहे हैं यह तुम मुझे क्यों बता रहे हो क्योंकि हमें हाट मॉनिटर पर लेक दिखाई दे रहा है अगर हम कुछ सेकंड्स में स्विच को ढूंड लेंगे तो सिंसर को फर्क नहीं पता चलेगा देखो उस बम को एक हाट की ज़रूत है रायन कम से कम डिफ्यूज होने तक मज़े माफ करन एजन काटर ये लोग बिलकुल भी बनने के लाइक नहीं है अब तुम्हें बता चल गया होगा मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूँ मैं तो बस उसकी रखवाली का दूद हूँ और मैं यहाँ पर मौत लेकर आया हूँ आज से तुम्हारी डर्बो गवर्मेंट तुम्हें किसी भी तरह से सच्चाई से बचा नहीं पाएगी आज के बाद वो तुम्हें असली रंग दिखाएंगे हर सिपाही के हाथ में एजॉल्ट राइफल होगी हर लैम्प पोस्ट और हर कोने पर बार्ब की हुई वायर होगी उन लोगों के लिए कॉंसेंट्रेशन कैंपस होंगे जो सेक्यूरिटी और सुरक्षा खुलने की जूठी बात पर यकीन करेंगे ठीक है दोस्तों अभी आईवी बाहर निकालेंगे हमारे पास कुछी से किन होंगे तो हमको यह पता लगने से पहले की वो आपके हार्ट से अब जुड़ा नहीं है चीक है और मों उसे ट्रांसफर करूँगा एजेंट कार्टर के हाथ पर एजेंट कार्टर क्या आप तयार है सालों तक तुमने पुलिस स्टीट को बढ़ते देखा है अब ये तुम्हारी दुनिया होगी ओमलान सेक्यूरिटी जूज रही है एक अंचाहिद दुश्मन के साथ जो है अमरिकी पबलिंग तो तुम्हें लड़ना होगा तुम्हें टक कर देनी होगी तुम्हें डर से ओपर उठना होगा एजेंट कार्टर माफ करना मुझे सुई अच्छे नहीं लगती ठीक है हम शुरू कर रहे हैं मुझे सुई अच्छे अच्छे नहीं अब वक्त आ गया है बने बलिदान का मेरे राजा बहुत अच्छे मैं ये मीडिया को भीज़दा हूँ शुक्रिया यस तो उसे मार डालो नहीं मार सकता पर क्यों नहीं मार सकते हमें अकेला छोड़ दो तुम्हें लगा कि मैं ऐसे ही भाग जाओगा इनमें आ गया हूँ ताकि मैं तुम्हें सच्चाई बता दूँ मेरा नाम क्लियर करो इसका मतलब जान लेना भी हो सकता है अगर बात यही हो तो लेकिन क्या यही कारण नहीं कि तुमने हमें CIA के लिए छोड़ दिया मुझे समझ में आ गया कि मेरा वहाँ पे होना अब किसी काम का नहीं था और वो क्या था बिन लादिन को ढूंडा और उसे मारना इतने समय के बाद तुम्हें हमें दोखा देना था तो मुझे तुम्हें बताना चाहिए कि तुम्हारे कारण के बारे में दो बार सोचो क्योंकि इस कारण से तुम्हें आसानी से मौत मिल सकती है अपने कर्म का परिणाम जरूर होता है प्रेजिडेंट कहा है मौत से पम डिफ्यूस नहीं होगा इस से सिर्फ यकीन होगा इससे बढ़कर कोई जीत नहीं कोई बहतर नसीब नहीं मौत से स्यादा रॉयन रॉयन मेरी बास सुनो वो नकली था वो बाम वो बाम नकली था तुम्हें पता है उन्हें सबसे बड़ा दुख किस बात का था हमारे दोस्तों सामा को कि उन्होंने खुद अपने हाथों से नाइन इलेवन के प्लेंस नहीं उड़ाए बलिदान यही योद्धा का असली नसीब है बड़ा होने के बाद डर्पोक नहीं रहना है इसलिए योद्धा जब अपने नसीब को ठुकराता है उसका बलिदान चड़ाना पड़ता है उसके कॉमरेड्स की ड्यूटी है काम ख़तम करने की इसलिए उन्होंने तुमें इतना पैसा दिया तुमें एक दूत हो उमने ही हमारे हवाले किया उसामा बेन लादेन को उन्होंने अपनी जिन्दगी से ज्यादा जिया इसलिए तुमने स्नाटर बिल्डिंग पर बम गिराया मुझे सर्या चाहिए था ट्रांसाक्शन को छुपाने का मैं रिस्क नहीं ले सकता था कि वो मेरे गुरू को सबसे ज्यादा बोली लगाने वाले को बेचते हैं खबर मिली है कि टेररिस्ट लीडर को अभी अभी पूली ली है फिर भी हम बताने ही सकते कि कैसे अगर आप उनसे अभी चुट रहे हैं मरिन रायल टेलर के टारिक फोनचेर से जिन्हें कब क्या टैक में फसाया गया था कुछे मास्क बूला आदमी चाहिए कुछी पलो में हम आपके सामनी एक इंटर्व्यू पेश करने वाले हैं टीवी वाला आदमी देशभक्ति की भावना पुरे देशभर में चाहिए कर दोके से बढ़नस का भावना आदमी साव्यू। क्या कैसे हूंेर शाँ कॉटर टैनल क्लियर करो, टैनल क्लियर करो, दूसरा बम है बहाँ पर, टैनल क्लियर करो, वो अभी आ रहा है झाल क्लियर करो, वो अभी आ रहा है